हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं कि आप सब फिट एंड फाइन होंगे। आज का वीडियो क्लास 10th physics का है, जिसमें ये सेवन्थ लेक्चर है। चैप्टर आपका जो चल रहा है वो प्रकाश का परावर्तन एवं अपवर्तन है। जिसने सिक्स्थ लेक्चर को नहीं देखा है उसको हम डिस्क्रिप्शन में वीडियो लिंक दे देंगे सिक्स लेक्चर का, या फिर आई बटन में उसको लिंक मिल जाएगा। साथ ही साथ हम आई बटन में प्लेलिस्ट का भी लिंक दे देंगे आपको, आप वहां से जाके प्लेलिस्ट से भी वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कि आज की टॉपिक क्या है जिस पे हम आज डिस्कशन करेंगे। आज की टॉपिक है उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण के उपयोग, यानी कि कहाँ कहाँ पे उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण का उपयोग होता है, इसके बारे में जानेंगे। और साथ ही साथ जानेंगे दूरी नापने के लिए निर्देशांक ज्यामिति का प्रयोग करके जो chinh paripati बनाई गई है उसका हम कैसे अध्ययन करेंगे, वो क्या है, उसके बारे में जानेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कि उत्तल दर्पण का उपयोग क्या है। यानी कि सबसे पहले हमें जानना है उत्तल दर्पण के उपयोग। उत्तल दर्पण के उपयोग ये एकदम सामान्य रूप से आप इस उपयोग को जानते हैं। आपने देखा होगा वाहनों में, कहने का मतलब चाहे वो टू व्हीलर की गाड़ी हुई, चाहे थ्री व्हीलर हुई, चाहे फोर व्हीलर हुई, यानी कि ट्रक, बस, मोटरसाइकिल, इन सब में आपने देखा होगा साइड में एक शीशा लगा होता है। अब वो शीशा क्यों लगा होता है, कौन से टाइप का दर्पण होता है, वो उत्तल दर्पण होता है। उत्तल दर्पण का काम क्या है कि जब आप image formation by convex mirror पढ़ रहे थे तब उसमें आपने देखा था कि दर्पण के सामने कोई वस्तु रखी जाती थी तो दर्पण के पीछे उसका सीधा प्रतिबिंब बनता था और वो वस्तु से छोटा होता था। इसलिए बड़े वस्तु का प्रतिबिंब छोटा कौन बनाता है, उत्तल दर्पण बनाता है। इसलिए उत्तल दर्पण का प्रयोग कहाँ पे करते हैं, गाड़ियों में करते हैं, वाहनों में करते हैं। तो उत्तल दर्पण का उपयोग वाहनों में करते हैं या वाहनों में साइड विंडो के रूप में, साइड विंडो के दर्पण के रूप में, साइड विंडो के दर्पण के रूप में प्रयोग किया जाता है।
क्यों किया जाता है? क्योंकि इससे जो पीछे की बड़ी-बड़ी गाड़ियां आती हैं उनका प्रतिबिंब इस दर्पण में छोटे रूप में आसानी से देखा जा सकता है, जिससे दुर्घटना से बचा जा सकता है। इसलिए उत्तल दर्पण का प्रयोग वाहनों में करते हैं। मुख्यतः यानी कि सामान्यतः बहुत ज़्यादा रूप में इसका उपयोग वाहनों में करते हैं। और अवतल दर्पण का प्रयोग कहाँ करते हैं? अवतल दर्पण का उपयोग, इसको भी समझ लेते हैं। अवतल दर्पण का उपयोग कहाँ कहाँ पे होता है? तो अवतल दर्पण का उपयोग समझने के लिए हमें सबसे पहले अपने घर में यूज की जाने वाली टॉर्च के बारे में जानना होगा। टॉर्च में, टॉर्च में होता है, अभी मैं बताऊंगा टॉर्च में कैसे होता है। सर्च लाइट में होता है, सर्च लाइट में भी इसका प्रयोग करते हैं। फिर इसके बाद है, आपने देखा होगा कभी डेंटिस्ट को दांत का निरीक्षण करते हुए, तो दंत डॉक्टर द्वारा अवतल दर्पण का प्रयोग दांत को बड़े रूप में देखने के लिए किया जाता है, क्योंकि आपने देखा है कि अवतल दर्पण से जब हम इमेज फॉर्मेशन पढ़ रहे थे तो जब तक वस्तु हमारी वक्रता केंद्र पर नहीं पहुंची थी तब तक तो इसका प्रतिबिंब छोटा बन रहा था, लेकिन जैसे ही वक्रता केंद्र को क्रॉस करके वस्तु रख दी जाती है तो उसमें क्या होता है कि उसका प्रतिबिंब बड़ा बनना शुरू हो जाता है। तो इसलिए सर्च लाइट में, टॉर्च में और दंत डॉक्टर द्वारा दांतों के निरीक्षण में और कहाँ, सैलून में, सैलून में। फिर इसके बाद सौर्य भट्टी एक होती है, सौर्य भट्टी। इन सभी जगहों पर अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। यहाँ पे आप लिख सकते हैं आदि में, यहाँ भी आप लिख सकते हैं आदि में। तो आप इसको समझिए, टॉर्च में जब बल्ब जलता है टॉर्च का, तो उसकी लाइट में क्या होता है कि उतना ज़्यादा फोकस करने की क्षमता नहीं होती है, लेकिन उसके पीछे एक कटोरी नुमा जिस तरह से बाउल होता है, एक वहाँ पे पॉलिश किया गया प्लास्टिक या कोई और मटेरियल लेके उसको लगा दिया जाता है। तो उससे क्या होता है कि जब टॉर्च की लाइट जलती है तो उस कटोरी नुमा पृष्ठ से उसका परावर्तन होता है और परावर्तन होकर वो स्प्रेड होके काफ़ी लंबी एरिया को कवर करता हुआ आगे जाता है। तो टॉर्च में इस तरह से इसका प्रयोग कर किया जाता है। आपने इसको देखा होगा, अगर इसको एनालाइज करना होगा तो आप टॉर्च को जला कर देखेंगे तो जैसे जैसे आप उसको दूर तक जलाएंगे तो वो लाइट स्प्रेड होके जाएगी। गाड़ी की हेडलाइट में भी इसका यूज करते हैं। सर्च लाइट, सर्च लाइट का मतलब ऐसी लाइट होती है जिससे सर्च किया जाता है, ऐसे समझ लीजिए कि टॉर्च ही होता है। और दंत डॉक्टर द्वारा अवतल दर्पण लिया जाता है जिससे दांत का बड़ा प्रतिबिंब दिखाई पड़े, तो वहाँ भी इसका प्रयोग करते हैं। सैलून में, सैलून में क्या है कि जब आप सेविंग कराने जाते हैं तो वहाँ पे थोड़े बड़े इमेज की ज़रूरत पड़ती है, तो सैलून में क्या लगा होता है, अवतल दर्पण लगा होता है, तो सैलून में भी इसका प्रयोग करते हैं। सौर्य भट्टी, सौर्य भट्टी भी है, यहाँ पे लाइट को बड़े अमाउंट में ज़रूरत पड़ती है लाइट की, तो वहाँ पे भी इसका प्रयोग करते हैं। तो इस तरह से उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण के उपयोग हो गए। अब हम लोग समझते हैं कि दूरी नापने के लिए निर्देशांक के ज्यामिति, इस बात पे फोकस करें, निर्देशांक ज्यामिति का chinh paripati क्या है। हम सभी जानते हैं कि इमेज फॉर्मेशन में वस्तु का प्रतिबिंब बनता है, वस्तु की दूरी भी मापनी है, प्रतिबिंब की दूरी भी मापनी है, वस्तु कितनी बड़ी है, प्रतिबिंब कितना बड़ा है, ये सब मापने के लिए एक सिस्टम बनाया गया जिसे निर्देशांक ज्यामिति कहते हैं। और उसी chinh paripati के अनुसार हम वस्तु की दूरी, प्रतिबिंब की दूरी, वस्तु की लंबाई, प्रतिबिंब की लंबाई, इन सब चीज़ों को पढ़ते हैं। तो चलिए देख लेते हैं कि साइन कन्वेंशन क्या है, मतलब chinh paripati क्या है। ये बहुत ध्यान से आपको समझना है। अगर आपने इन सभी चीज़ों को समझ लिया तो आप लेंस के लिए भी यही chinh paripati रहेगी और यहाँ पे दर्पण के लिए तो पढ़ ही रहे हैं। ये टॉपिक आपको ट्वेल्थ क्लास में भी काम आने वाली है, इसलिए इसको ध्यान से पढ़ें। तो सबसे पहले हम यहाँ पे निर्देशांक तल बनाते हैं जिसे हम कार्टेशियन प्लेन कहते हैं। आप इसको क्या कहते हैं, मूल बिंदु, ओ से रिप्रेजेंट करते हैं इसको। और ये आपका क्या होता है, फर्स्ट क्वाड्रेंट्स, यानी कि पहला चतुर्थांश। ये आपका क्या होता है, सेकंड, और ये आपका क्या होता है, थर्ड, और ये आपका होता है फोर्थ।
तो ये आपके चार चतुर्थांश हैं। इनमें आपको क्या याद रखना है, बहुत इजी। सबसे पहले आपको ये याद रखना है कि कोई भी वस्तु जो दर्पण के सामने रखी जाती है वो सदैव दर्पण से बाईं ओर रखी जाती है, है ना। पहला पॉइंट आप याद रख लीजिए, वस्तु सदैव दर्पण से बाईं ओर रखी जाती है, पहली चीज। और दूसरी चीज आपको ये याद रखनी है, सभी दूरी मूल बिंदु से मापते हैं। तो आई होप ये दोनों चीजें आपको अच्छे से याद रख लेनी है, हमेशा के लिए याद रख लेनी है। अब आगे चलते हैं कि देखते हैं कि वस्तु की दूरी कहाँ से कहाँ मापी जाएगी और प्रतिबिंब की दूरी कहाँ से कहाँ मापी जाएगी। तो देखिए, अगर यहाँ पे हम कोई दर्पण बना दें, इसी वाई, वाई डैश, यक्स और यक्स डैश, इसको आप ऐसे ही रिप्रेजेंट करते हैं किसमें, निर्देशांक ज्यामिति में। ये आपका यक्स अक्ष है, ये वाई अक्ष है, यक्स डैश वाई डैश, ये आपका मूल बिंदु है। तो अगर हम कोई भी दूरी इस मूल बिंदु से इधर मापेंगे तो ये हमेशा क्या होगी, ऋणात्मक, क्योंकि हमारा यक्स डैश अक्ष मूल बिंदु से इधर आने पर क्या होता है, ऋणात्मक होता है। और ये यक्स वाला अक्ष क्या होता है, धनात्मक होता है, वाई क्या होता है, धनात्मक होता है, ये वाई डैश क्या होता है, ऋणात्मक होता है। तो अगर यहाँ पे हम कोई दर्पण बनाएं, मान लीजिए हम यहाँ पे एक अवतल दर्पण बना देते हैं इस तरह से, तो अवतल दर्पण का जो पोल होगा वो मूल बिंदु पर ही होगा, पोल मतलब ध्रुव, तो यहाँ पे इसका पोल होगा, ये आपका बन गया अवतल दर्पण। अब अवतल दर्पण से जो प्रतिबिंब बनता है वो पांच टाइप में तो दर्पण के सामने ही बनता है, छठवीं टाइप ऐसी होती है जो दर्पण के पीछे प्रतिबिंब को बनाता है। तो अब इसमें क्या आपको ध्यान रखना है कि वस्तु हमेशा कहाँ रखी जाएगी, बाईं ओर। मान लीजिए यहाँ पे कोई वस्तु रखी गई है इस तरह से, अगर इसका प्रतिबिंब, अगर इसका प्रतिबिंब इधर ही कहीं बना, ये वस्तु हमारी ए बी थी, इसका प्रतिबिंब ए डैश बी डैश बन गया, तो यहाँ से ये जो वस्तु की दूरी है ये, इसको सदैव कहाँ से मापेंगे, मूल बिंदु से, यहाँ से, यानी कि ओ वाले पॉइंट से। इसको हम यू से प्रेजेंट करेंगे, लेकिन ये माइनस होगा क्योंकि ये ऋण अक्ष को अनुसरित कर रहा है, फॉलो कर रहा है, इसलिए वस्तु की दूरी सदैव क्या होगी, निगेटिव होगी। अब दूसरी चीज, यहाँ से यहाँ तक की दूरी क्या हो जाएगी, प्रतिबिंब की दूरी, इसको माइनस वी से लिखेंगे अगर प्रतिबिंब हमारा दर्पण के सामने ही बन रहा है तो। अगर प्रतिबिंब मान लीजिए कि यहाँ कहीं बन गया, ये प्रतिबिंब बन गया आपका दर्पण के पीछे, किस दर्पण के? अवतल दर्पण के पीछे, तो यहाँ से ये दूरी क्या हो जाएगी? प्लस भी। क्या हो जाएगी? प्लस भी। मतलब कहने का अब तक क्या हुआ कि अगर कोई दूरी हमारी यक्स डैश अक्ष पर है तो वो निगेटिव होगी, और यक्स अक्ष पर है मूल बिंदु से तो वो पॉजिटिव होगी। यानी कि ओ से यक्स की ओर यक्स अक्ष पर मापी जाने वाली दूरी सदैव पॉजिटिव होगी, ठीक है ना। अब क्या हो जाएगा, ओ एक्स डैश अक्ष पर मापी जाने वाली दूरी सदैव नेगेटिव होगी। तो ये दो पॉइंट आपको क्लियर हो गया। यानी कि आपका वस्तु कौन सा है, इमेज कौन सा है, ये मैटर नहीं करता है। आपको ध्यान ये रखना है कि दूरियों को हम कैसे मापेंगे। वस्तु की दूरी को यू से, साइन कन्वेंशन लगाएंगे तो माइनस you, sign convention नहीं लगाएंगे तो यू। अब यहाँ पे दूसरी बात यह है कि प्रतिबिंब की दूरी को v से रिप्रेजेंट किया जाता है। अगर साइन कन्वेंशन का यूज करेंगे तो माइनस we, अगर नहीं करेंगे तो ओनली v, ठीक है ना। लेकिन साइन कन्वेंशन आपको यूज करना है, आप साइन कन्वेंशन के साथ ही चलेंगे, इसीलिए साइन कन्वेंशन बनाया गया है। अब आती है वस्तु की लंबाई। वस्तु की लंबाई यानी कि वस्तु की लंबाई क्या है, तो वस्तु की लंबाई को सदैव ओ वाई के सापेक्ष मापेंगे। तो ओ वाई के सापेक्ष अगर आप मापेंगे तो ओ वाई हमारा क्या है, धनात्मक है, तो ये हमेशा क्या होगा, पॉजिटिव होगा, ठीक है ना। मापेंगे तो ये पॉजिटिव होगा। और अगर प्रतिबिंब भी हमारा है ओ वाई के सापेक्ष हो तो प्रतिबिंब की लंबाई पॉजिटिव होगी। शायद ये भी बात आपको अब कंफर्म हो गई होगी। अब यहाँ पे यदि प्रतिबिंब ओ वाई डैश के सापेक्ष हो तो प्रतिबिंब की लंबाई नेगेटिव होगी। आई होप ये भी आपको समझ में आ गया होगा। आपको हम ये रिमाइंड करा देते हैं कि जैसे यहाँ पे मैंने लिखा वस्तु की दूरी जो होती यू से लिखते हैं, प्रतिबिंब की दूरी को वी से लिखते हैं, साइन कन्वेंशन यूज करके हम लिखेंगे तो साइन कन्वेंशन यूज करके अगर हम लिखेंगे तो हमें कोई फॉल्ट का चांस नहीं मिलेगा, मतलब कहीं फॉल्ट नहीं होगा आपका न्यूमेरिकल सॉल्व करते समय। अब यहाँ पे जैसे वस्तु की लंबाई है, वस्तु की लंबाई को ओ से रिप्रेजेंट करते हैं। यहाँ पे कैपिटल ओ है, ओ मतलब होता है ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट का मतलब यही है कि ऑब्जेक्ट की लेंथ, ठीक है ना। और प्रतिबिंब के लिए इमेज यहाँ लिख देता हूँ, इमेज की लंबाई को हम आई से रिप्रेजेंट करते हैं। आई मतलब क्या, इमेज। और ये लेटर्स जो यूज किए जाते हैं अमूमन जो वस्तु होती है, जैसे वस्तु की इंग्लिश क्या है, ऑब्जेक्ट है, उसका पहला लेटर यूज कर लिया गया। इमेज का पहला लेटर क्या है, आई है, इसलिए आई यूज कर लिया गया। अब ये पॉजिटिव कब होंगे, नेगेटिव कब होंगे, ये आपको तो पता चल चुका है। जब ओ वाई को फॉलो करेगा, ओ वाई को फॉलो करेगा तो ओ क्या होगा, पॉजिटिव होगा। जब ये किसको फॉलो करेगा, ओ वाई को फॉलो करेगा। जब ओ किसको फॉलो करेगा, ओ वाई डैश को फॉलो करेगा, तो ये निगेटिव हो जाएगा, ठीक है ना। और यहाँ पे आई का पॉजिटिव होगा, आई जब ओ वाई को फॉलो करेगा तो ये हमारा क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। और जब यहाँ पे आई क्या हो जाएगा, ओ वाई डैश को फॉलो करेगा, तब ये हमारा क्या हो जाएगा, निगेटिव हो जाएगा। तो आई होप साइन कन्वेंशन बहुत इजी है, ये आपको अपने दिमाग में हमेशा के लिए बैठा लेना है। और यहाँ पे जो मूल बिंदु है ये मिरर में पोल का काम करता है। आप यहाँ पे अगर उत्तल दर्पण भी बनाते हैं तो ऐसे ही बनेगा, उसके लिए भी सेम कंडीशंस वही रहेंगी। अब इन्हीं के आधार पर हम ये डिसाइड कर सकते हैं कि उत्तल दर्पण की फोकस दूरी क्या होती है, अवतल दर्पण की फोकस दूरी क्या होती है, ये भी हम लोग यहीं जान लेते हैं। देखिए उत्तल दर्पण की जो फोकस दूरी होती है, उत्तल दर्पण की फोकस दूरी उत्तल दर्पण का फोकस किधर होता है? देखिए, आप यहाँ पे अगर उत्तल दर्पण ऐसे बनाएंगे, ऐसे, ये इस टाइप का आपका उत्तल दर्पण बन जाएगा। तो आप पॉलिश इसके अंदर करेंगे ऐसे, तो परावर्तन इसके इस वाले पृष्ठ से होगा। तो उत्तल दर्पण की फोकस दूरी इधर होती है हमेशा। ये कैसी होती है? पॉजिटिव। उत्तल दर्पण की फोकस दूरी यानी कि एफ क्या होती है? ऑलवेज पॉजिटिव होती है। अवतल दर्पण की, अवतल दर्पण की फोकस दूरी कैसी होती है? ये आपकी होती है निगेटिव। इमेज अवतल दर्पण में एक इधर तो बनता है, लेकिन फोकस दूरी उसकी इधर ही होती है, इधर जिधर वस्तु होती है। इसलिए उत्तल दर्पण की फोकस दूरी सदैव क्या होती है? पॉजिटिव होती है, और अवतल दर्पण की फोकस दूरी सदैव निगेटिव होती है। तो इन सब बातों को आप एकदम अच्छे से अपने दिमाग में बैठा लीजिए। साइन कन्वेंशन आपका लेंस के लिए भी यही होने वाला है, कोई चेंजिंग नहीं होगा। बस यहाँ पे आपको लेंस रखा हुआ मिलेगा, जहाँ पे दर्पण रखा हुआ मिला है वहाँ पे मूल बिंदु प्रकाशिक केंद्र का काम करेगा। हालांकि वो सब आगे आप जानेंगे। तो आई होप दैट आपको जो भी इसमें बताया गया वो अच्छे से समझ में आ गया है। इस वीडियो में अगर आपको कोई डाउट लगे या इस टॉपिक में आपको कहीं कोई दिक्कत लगे तो आप हमें अपने कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कर सकते हैं। हम उस प्रॉब्लम को दूर करने का हंड्रेड परसेंट प्रयास करेंगे। और हाँ, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना ना भूलिए। चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो इस चैनल पर अपलोड होने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगी और लोगों को भी, यानी कि जो लोग शिक्षा से जुड़े हैं, आपकी क्लास से जुड़े हैं, उनसे भी बोलिए कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें बेहतर बनाएं। धन्यवाद।